स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel study and creation by Ghazipuriya पर।
Anek shabdo ke liye ek shabd. क्वेश्चन नंबर वन, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए विदुषी, ऑप्शन बी अलक्ष्या, ऑप्शन सी असुर्यम पश्या और ऑप्शन डी शास्त्रज्ञ। और इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी असुर्यम पश्या। क्वेश्चन नंबर टू, अज्ञ का क्या अर्थ है? इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए जो कुछ नहीं जानता हो, ऑप्शन बी जो सब कुछ जानता हो, ऑप्शन सी जो थोड़ा बहुत जानता हो, ऑप्शन डी जो जानता भी हो और नहीं भी जानता हो। इसका आंसर ऑप्शन ए होगा जो कुछ भी नहीं जानता हो। क्वेश्चन नंबर तीन, अपने सहारे पर रहने वाले के लिए एक शब्द है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए स्वावलंबी, ऑप्शन बी आत्मनिर्भरी, ऑप्शन सी बलिष्ठ, ऑप्शन डी आत्मविश्वासी। और इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए स्वावलंबी। क्वेश्चन नंबर फोर, अप्रमेय किस वाक्यांश के लिए एक शब्द है? ऑप्शन ए जो तौला या नापा ना जा सके, ऑप्शन बी जो अवश्य होने वाला हो, ऑप्शन सी जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके, ऑप्शन डी जो समय पर संभव ना हो सके। इस क्वेश्चन में एक नहीं बल्कि दो ऑप्शन सही होंगे, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। ऑप्शन ए जो तौला या नापा ना जा सके और ऑप्शन सी जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके। क्वेश्चन नंबर फाइव, किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाले वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए विजित, ऑप्शन बी विजेता, ऑप्शन सी जिज्ञासु, ऑप्शन डी जिज्ञासु। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी जिज्ञासु। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए शास्त्राज्ञा, ऑप्शन बी असुर्यम पश्या, ऑप्शन सी स्त्रैण और ऑप्शन डी दुर्निवार। और इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी असुर्यम पश्या। क्वेश्चन नंबर सेवन, कुछ खास शर्तों पर किसी कार्य को करने का समझौता के लिए एक शब्द है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए कर्मठता, ऑप्शन बी बेलदारी, ऑप्शन सी ठेकेदारी और ऑप्शन डी संविदा। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी संविदा।
क्वेश्चन नंबर एट, जिसकी पहले से कोई आशा ना हो के लिए एक शब्द है। इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए अप्रत्याशित, ऑप्शन बी आशातीत, ऑप्शन सी आशाजनक, ऑप्शन डी अप्रत्याशित। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए अप्रत्याशित। क्वेश्चन नंबर नाइन, राज्य द्वारा निकाला गया आधिकारिक आदेश वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए अधिनियम, ऑप्शन बी अध्यादेश, ऑप्शन सी अधियाचना, ऑप्शन डी अधिसूचना। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी अध्यादेश। क्वेश्चन नंबर टेन, वह स्त्री जिसका पति परदेश गया हो वाक्य के लिए एक शब्द। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए नोएडा, ऑप्शन बी प्रोतस्यत पतिका, ऑप्शन सी प्रोसित पतिका, ऑप्शन डी आगत पतिका। और इसका सही और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी प्रोसित पतिका। क्वेश्चन नंबर इलेवन, पैर से सिर तक वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सिखनक, ऑप्शन बी सिरों पर, ऑप्शन सी पादमस्तक, ऑप्शन डी आपादमस्तक। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी आपादमस्तक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दुराग्रह, ऑप्शन बी अनाग्रही, ऑप्शन सी दुराग्रही और ऑप्शन डी कुआग्रही। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी दुराग्रही। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा सके के लिए एक शब्द है। इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए अनिवार्य, ऑप्शन बी निर्निवार, ऑप्शन सी दुर्निवार और ऑप्शन डी कुनिवार। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी दुर्निवार। हमारा अगला क्वेश्चन, कान के नीचे लटका हुआ कोमल भाग के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कर्णफूल, ऑप्शन बी कर्णाभरण, ऑप्शन सी कर्णपाली, ऑप्शन डी कर्ण। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी कर्णपाली।
हमारा अगला क्वेश्चन, जो पान करने योग्य नहीं है के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अपथ्य, ऑप्शन बी अभक्ष्य, ऑप्शन सी अगम्य और ऑप्शन डी अपेय। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी अपेय। अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। anek shabdon ke liye ek shabd के निम्नलिखित विकल्पों में से कौन गलत है? इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए जंगल की आग, दावानल। ऑप्शन बी आगे की सोचने वाला, अग्रगामी। ऑप्शन सी समुद्र की आग, बड़वानल। ऑप्शन डी पेट की आग, जठराग्नि। और इसमें ऑप्शन बी गलत है। आगे की सोचने वाले को अग्र सोची कहते हैं और अग्रगामी को आगे की तरफ चलने वाले को अग्रगामी कहते हैं। अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो बहुत बोलता है वाक्य के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए वक्ता, ऑप्शन बी प्रवक्ता, ऑप्शन सी वाचाल, ऑप्शन डी प्रखर। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी वाचाल। अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो भेदा या तोड़ा ना जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अभेद्य, ऑप्शन बी दुर्भेद्य, ऑप्शन सी संवेद्य, ऑप्शन डी नैवेद्य।
इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए अभिज्ञ।
अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो एक जगह से दूसरे जगह न ले जाया जा सके के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सदाव्रत, ऑप्शन बी स्थावर, ऑप्शन सी स्थानीय, ऑप्शन डी सार्थक। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी स्थावर। अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। अजात शत्रु, ऑप्शन बी शत्रुघ्न, ऑप्शन सी शत्रुहीन, ऑप्शन डी शत्रुविहीन। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए अजात शत्रु। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जिसका कोई शत्रु जन्मा ही ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अजेय, ऑप्शन बी शत्रुजयी, ऑप्शन सी अजात शत्रु, ऑप्शन डी शत्रुविहीन। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी अजात शत्रु। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अपना मंतव्य साधने वाले के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए परमार्थी, ऑप्शन बी धर्मार्थी, ऑप्शन सी स्वार्थी, ऑप्शन डी सत्यार्थी। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी स्वार्थी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, जिसका उच्चारण न किया गया हो के लिए एक शब्द है। इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए समुच्चरित, ऑप्शन बी अनुत्तरित, ऑप्शन सी मौन, ऑप्शन डी अनुचरित। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी अनुचरित। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अपरिणीत शब्द निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त होता है? इसके चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए जिसका परिमाण न निकलता हो, ऑप्शन बी जिसका विवाह न हुआ हो, ऑप्शन सी जिसका विवाह हो चुका हो, ऑप्शन डी जो देखने में प्रीतिकर हो। और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी जो देखने में प्रीतिकर ना हो।